ये है सीधे हाइलाइट्स IPL 2018 से सन्राइजर सेधराबाद ने रोमांचक मुकाबले में एक विकेट से मुंबई इंडियन्स को दिहार नमस्कार दर्शिकों आपके अपनी चानल PMS मेडिया की खेल जगत की खबरों में आपका बेहत स्वागत है इंडियन फ्रीमियर लीग यानि की IPL 2018 में इस बार हर मैच रोमांच की पराकाश्ठा तक पहुंच रहा है मुंबई इंडियन्स के 20 वर्शिय मयंक मारकेंड ने अपने दूसरे ही मैच में अपनी गैद बाजी से लोगों को प्रभावित किया है उन्होंने अपने चार ओवर में 23 रन देकर चार विकेट जटके मुंबई इंडियन्स उनके इस प्रदर्शन से जीत किस सिथी में पहुँच गई थी लेकिन सन्राइजर सेथराबाद के लिए दीपक हुडा ने नाबाद 32 रन बनाए उन्होंने 25 गैन में एक चौका और एक चक्का जड़ा और इसी के साथ वो एक छोर पर डटे रहे जिससे घरेलू टीम उतार चड़ाओ भरे इस मुकाबले को जीतने में सफल हो पाए सन्राइजर सेथराबाद ने अंतिम गैन तक चले रोमांच में मुंबई इंडियंस को एक विकेट से हरा दिया Sunrisers हैदरबाद की शांदार गैंद बाजी के सामने मुंबई इंडियन्स की टीम बल्ले बाजी का नियोता मिलने के बाद 8 विकेट गवाकर 147 रन ही बना पाई थी लेकिन मयंक मारकेंडी की लाजवाब गैंद बाजी के दम पर उसने इस छोटे लक्ष का अच्छा बचाओ करने का प्रयास किया Sunrisers हैदरबाद ने बिली स्टेनलेक के अंतिम गैंद पर चौका लगाने से 20 ओवर में 9 विकेट पर 151 रन बनाकर रोमान चक जीत हासल की ये उसकी दूसरे मैच में दूसरी जीत है जबकि मुंबई की ये दूसरे मुकाबले में दूसरी हार घरेलू टीम के लिए सलामी बल्लेबास शिखरधबन ने 28 गैंदों में 8 चौके मारे और कुल 45 रन बनाए और रधिमान साहा ने 20 गैंदों में 3 चौके मारे और कुल 22 रन बनाए इसी के साथ युवा मयंक ने साहा को पकबाधा आउट कर इस साज हिधारी का अंत किया इसके बाद टीम हैदराबाद ने लगातार 3 विकेट खो दिये जिससे स्कोर एक विकेट पर 22 रन से 4 विकेट पर 89 रन हो गया इसके बाद मैच काफी रुमान चक्स्थिती में पहुँच गया अंतिम 4 ओवर में हादराबाद को 24 गैंद में 24 रन चाहिए थे और उनके पास 5 विकेट बागी थे युसुफ पठान और दीपक ने मिलकर छटे विकेट के लिए 29 रन बना दिये जिससे लगा कि ये दोनों टीम को मिलकर जीत की तरफ पहुचा ही देंगे लेकिन जस्प्रीट बुमरा ने उनके उमीदों पर पानी फेरते हुए पठान के बाद राशित खान को आते ही पवेलियन की रहा दिखा दी इस वक्त दर्शक भी तनाव में थे अफगानिस्तान लेक स्पिनर राशित खान सबसे किफायती रहे जिन्होंने चार ओवर में तेरा रन देकर एक विकेट जटका उन्होंने अठारा डॉट गैंसे की इसी प्रदर्शन के कारण उन्हें मैन आफ दा मैच दिया गया वहीं सिधार्थ कॉल बिली स्टैनलेक और भुवी की जगे शामिल हुए संदीब शर्मा को दो-दो विकेट मिले जबकि शाकिब अलहसन ने एक विकेट हासल किया और इसी के साथ इस ताबर तोड़ मैच का अंध हुआ और संराइजर्स हैदराबाद ने इस मुकाबले को एक विकेट से जीत लिया तो चलिए इसी के साथ दीजे आई दीजे आवाश का